डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि लॉकडाउन के इस पीरियड में भी आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। तो चलिए आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं क्लास टेंथ का chapter chemical reactions and equations के कुछ क्वेश्चंस। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन मैं कंसिडर करता हूं। क्वेश्चन इस तरह से है, Why should a magnesium ribbon be cleaned before burning in air? Magnesium ribbon को हवा में जलाने से पहले, बर्न करने से पहले क्लीन क्यों किया जाता है? देखिए, इसका आंसर बहुत सिंपल है और तीन लाइन में मैं इसका आंसर दे सकता हूं और मैं दूंगा अभी, लेकिन मैं चाहता हूं कि इसके आंसर को पहले मैं आपके साथ डिस्कस कर लूं। ठीक है, इससे क्या होगा, कॉन्सेप्चुअली आपको इसे समझने में और याद रखने में आसानी रहेगी। देखिए, आपको यह पता है कि जब भी किसी मेटल को मॉइस्ट एयर में खुला छोड़ा जाता है, रखा जाता है, तो वो एक स्लो केमिकल रिएक्शन करना शुरू कर देता है और उस स्लो केमिकल रिएक्शन को कहते हैं कोरोजन। जैसे आयरन कोरोड होता है, आयरन भी कोरोजन में टेक पार्ट करता है, हिस्सा लेता है और क्या बनता है, आयरन ऑक्साइड, जिसे हम कहते हैं rusting of iron. Silver article होते हैं, आपने घर में देखा होगा, कुछ टाइम बाद वो उनकी सरफेस काली पड़ जाती है। क्यों? क्योंकि सिल्वर जो है वो कोरोड होता है, कोरोड होके बनाता है सिल्वर सल्फाइड। ठीक इसी तरह से कॉपर भी कोरोड होता है, कॉपर बनाता है कॉपर कार्बोनेट, जो कि ग्रीन कलर का होता है। इसीलिए कॉपर वेसल्स या कॉपर से बने जितने भी आर्टिकल्स होते हैं, एलॉयज होते हैं, कुछ टाइम के बाद अपने सरफेस पे एक ग्रीन कलर की कोटिंग या ग्रीन कलर डेवलप कर लेते हैं। तो आपने देखा होगा जनरली सारे मेटल कोरोड होते हैं। ठीक इसी तरह से मैग्नीशियम भी एक मेटल है और मैग्नीशियम तो एक रिएक्टिव मेटल है। तो ऑब्वियसली जब वो खुला छोड़ा जाएगा, जब एक्सपोज्ड होगा वो मॉइस्ट एयर में, मॉइस्ट एयर का मतलब वो एयर जिसके अंदर water molecular, water molecules present हो, जिस, जिसमें ह्यूमिडिटी हो, तो जब मैग्नीशियम मॉइस्ट एयर में रहेगा खुला तो वो भी कोरोड होगा। तो जब मैग्नीशियम कोरोड होता है तो बनाता है मैग्नीशियम ऑक्साइड, और ये मैग्नीशियम ऑक्साइड मैग्नीशियम के ऊपर एक कोटिंग की तरह रहता है, एक लेयर बना के रहता है। और जब हम मैग्नीशियम को जलाते हैं तब क्या होता है, ये जो मैग्नीशियम ऑक्साइड है ये मैग्नीशियम को जलने से रोकता है, उसको जलने में बाधाएं उत्पन्न करता है, डिफिकल्टी प्रोड्यूस करता है। तो इसलिए क्या किया जाता है, मैग्नीशियम को जलाने से पहले मैग्नीशियम को क्लीन किया जाता है, उसे साफ किया जाता है, उसके सरफेस के ऊपर सैंड पेपर रब किया जाता है ताकि मैग्नीशियम ढंग से जल पाए। यह इसका कॉन्सेप्चुअली आंसर है। बट देखिए, ये तो आप एग्जाम में लिख नहीं सकते, ये तो सिर्फ आपको समझाने के लिए था। आप एग्जाम में क्या लिखोगे? तो एग्जाम में लिखने के लिए मैं आपको बताता हूं, आप लिखेंगे a magnesium ribbon develops a coating of magnesium oxide on its surface when it is left free in the moist air.
This coating of magnesium oxide makes the burning of magnesium ribbon difficult. So in order to remove the coating of magnesium oxide, the magnesium ribbon is cleaned before burning. ये आपको ये आपको एग्जाम में लिख कर आना है, ठीक है।